हलो आप देख रहे हैं दिललन टॉप Amazon Prime वीडियो पर एक वेब सीरीज आ रही है नाम है The Family Man ये सीरीज चर्चा में इसलिए है क्योंकि इस से Manoj बाजपाई अपना डिजिटल टेब्ब्यू कर रहे है पहले ये सीरीज अक्षे खन्ना करने वाले थे लेकिन उनके साथ मामला फिट नहीं हो पाया तो ये ओपर चला गया Manoj के पास इस सीरीज का ट्रेलर आया है जो गंबीरता के साथ साथ गुद्गुदाता भी है ऐसा क्या है इस ट्रेलर में वो हम आपको इस वीडियो में डीटेल में बताने वाले हैं तो पहली बात है कि कहानी क्या है एक आदमी है शुरीकान टिवारी बाल बच्चों, पत्नी समेत, बरा पूरा परिवार है लेकिन ये आदमी घर पर रहता ही नहीं है ना घर का कोई कामदाम करता है पत्नी परिशान है, बच्चे पापा की मौज ले रहे हैं ये है शुरीकान की आमजिदिनी अब उसी आदमी की एक और लाइफ है जिसके बारे में उसकी टीम के अलावा किसी को नहीं पता ये लाइफ है एक स्पाय यानी जासूस की देश में घटने वाली तमाम चीजों को अपने साथी ओफिसल्स के साथ हैंडल करता है वो लेकिन इसी वीच इंडियन सीक्रेट एजिंसियों को बलूचिस्तान से ये टिप मिलती है कि इंडिया में कुछ बड़ा होने वाला है अब ये वाला जो प्रोजेक्ट है वो श्रीकांट और देश की सुरक्षा दोनों के लिए ही बड़ा और ज़रूरी है एक चूक सब कुछ बिगार सकती है उसे ये सारा कुछ हैंडल करना है अपने परिवार को मैनेज करते हुए अब दूसरी बात इसमें अलग क्या है इस सीरीज में मुखे चिर्दार किसी अंगल से स्पेशल नहीं है वो हमारी आपकी तरह ही है बिलकुल आमाद में उसे भी अपनी बीवी से डान पड़ती है बच्चों को पिक और डॉप कि सुविदा देनी पड़ती है उसके पास ऐसी सूपर पावर्स नहीं है जिससे वो पचास-ाथ लोगों को अकेले दूल चटा सके लेकिन जहां बात उसकी नौकरी की आती है वो सूपर स्मार्ट बन जाता है अब तक हमारे इहां इस जॉन्रों में जो फिल्में बनी है उनमें में प्लॉट यह तो प्यार होता है यह स्पाय का बागी हो जाना होता है और ये सीरीज इन दोनों रेगुलर फ्लॉट्स को गच्चा देकर आगे निकल जाती है अपना हीरो मेरड है और कम से कम ट्रेलर में तो बागी होता हुआ नजर नहीं आ रहा है इसमें शारुप की पिच्चर आई थी चेने एक्स्प्रेस उसमें गाना था 1-2-3-4 Get on the Dance Floor उस गाने में जो हिरोईन दिखी थी ना इस सीरीज में मनुज की पतनी का किरदार ने भारी है जाहबली भी है चौथी बात, किनों ने बनाई है ये फिल्म? इस सीरीज को लिखा है सुमेत अरोडा ने जिन्होंने स्तिरी के डायलोग लिखे थे राइटिंग डिपार्टमेंट में उनके साथ रवी शंकर मुपा और सुमन कुमार भी है डिरेक्षन का जिम्मा है राज और डीके की जोडी पर राज और डीके की जोडी इससे पहले शोर इन दे सिटी और गोगवा गौन जैसी सफल और अलग स्टाइल की फिल्मे बना चुकी हैं लेकिन इनके खाते में Happy Ending और A Gentleman जैसी फिल्में भी हैं, इस लिए फिंगर्स क्रॉस रखनी होंगा। पांच भी बात, कब आ रही है? The Family Man 20 सितंबर को Amazon Prime वीडियो पर रिलीज होगी, अब फिल्मों के बाद web series भी टकराने लगी है, क्योंकि ये वही date है, जिस दिन इम्रान हाश्मी की शारुक खान की प्रोडक्शन में बनी Bard of Blood भी रिलीज होने बानी है, कमार की बात ये है कि ये दोनों ही series जासूसों के बारे म हैं और इनकी plot में एक चीज कॉमन है वह है भलूचस्तान का connection, तो देखते हैं कि कौन से ज्यादा हिट होती है, बाकी आप जाईए हो जाके trailer देखिए, हमें बिटाइए क्या आको कैसा लगा, किसी और वीडियो के लिए देखते रहे हैं दिलालन्ट और शुक्रिया.